Hello guys, good morning to all of you. तीसरे पार्ट के लिए आपको काफ़ी इंतज़ार करना पड़ा, उसके लिए सॉरी। एक्चुअली मैं थोड़ा बीमार था, इसके लिए मैं वीडियो नहीं बना पाया। तो चलिए आज एक इंपॉर्टेंट यूनिट में जाएँगे जिसको बोलते हैं boiling unit, boiling house of sugar. तो चलिए शुरू करते हैं।
ये देख सकते हैं आप जूस की लाइन, जैसा कि आपको मैंने प्रीवियस वीडियो में दिखाया था, लाइन मिल हाउस से बाहर निकल रहा था। ये जूस का लाइन आप देख सकते हैं आगे जाता है, आगे ये आप ग्रीन कलर का लाइन देख सकते हैं, जूस का लाइन है। आ, ये जूस का लाइन हम देखते हैं आगे कहाँ को जाता है, कहाँ कनेक्ट हुआ है। ये देख सकते हैं आप ग्रीन कलर का लाइन आगे जा रहा है। <clears throat> ये देखिए टैंक के ऊपर से निकल रहा है जूस का लाइन, और ये लाइन देखिए यहाँ से ऊपर जा रहा है, ऊपर जाके इस जूस हीटर को कनेक्ट हुआ है। एक्चुअली ये फर्स्ट जूस हीटर है जहाँ पे डायरेक्ट मिल हाउस से जूस की लाइन आके कनेक्ट हो रही है। बहुत सारे जूस हीटर लगे रहते हैं सीक्वेंस में, और सभी जूस हीटर का एक ही काम है, अलग-अलग टेम्परेचर होता है एक्चुअली हर, हर एक जूस हीटर का। ये लाइन देखिए अभी दूसरे जूस हीटर को आ गया, और यहाँ देखिए ये सीक्वेंस में तीन जूस हीटर लगे हुए हैं। एक्चुअली क्या है जूस हीटर का काम, यहाँ पे स्टीम लगाते हैं और स्टीम से क्या होता है, टेम्परेचर इंक्रीज होता है, जिसके वजह से आ, जूस के अंदर जो वाटर का परसेंटेज रहता है वो वेपराइज होता है और जूस का कॉन्सेंट्रेशन ब्रिक्स परसेंटेज बढ़ता है। बेसिकली इसका यही काम है। और अलग-अलग सेपरेट सेपरेट जो जूस हीटर है, ये देख सकते हैं बड़े टैंक, ये भी जूस हीटर है। और यहाँ पे देखिए ये देख टैंक में हम क्या करते हैं, कैल्शियम ऑक्साइड मिक्स करते हैं। वो मैं आगे आपको दिखाऊंगा कहाँ से कैल्शियम ऑक्साइड आता है। और कैल्शियम ऑक्साइड एक्चुअली मिक्स करने का मेन जो एम है वो ये है, जूस के अंदर से इम्प्योरिटीज़ ख़त्म करना। और आगे आपको दिखाऊंगा, ये देखिए इसको डीसीएस सिस्टम बोलते हैं, डायरेक्ट कॉन्टैक्ट सरफेस। यहाँ पे स्टीम और जूस का डायरेक्ट कांटेक्ट होता है। इस सीक्वेंस में बहुत सारे डीसीएस लगे हुए हैं और इनका भी बेसिकली वही काम है, जूस के कॉन्सेंट्रेशन को इंक्रीज़ करने का। आगे आप देख सकते हैं ये बड़ा सा जो टैंक है इसको क्लेरिफायर बोलते हैं। इसके अंदर क्या होता है, जूस के अंदर जो इम्प्योरिटी डस्ट वगैरह रहता है, मड वगैरह रहता है, उसको नीचे सेटल्ड हो कर, कर देता है और ऊपर से प्योर जूस को आगे लेता है, आगे के सिस्टम के लिए लेता है। आगे का ये जो यूनिट है आप देख सकते हैं, इसको बोलते हैं वैक्यूम फिल्टर। ये वैक्यूम फिल्टर का बेसिकली काम क्या है, जूस जो इम्प्योर जूस है जिसके अंदर डस्ट या मड वगैरह मिक्स है, तो मड को ये क्या करता है, सेपरेट करता है। उस सेपरेट करने का प्रक्रिया क्या है, पहले हम बाहर से थोड़ा बगाश लेते हैं और जो जूस के साथ मिक्स करते हैं और नीचे इस ये रोटेट करता रहता है, इसके नीचे सम्प है, सम्प में वो जूस रहता है और इसके बॉडी के ऊपर आउटर सरफेस के ऊपर वो चिपकता है और अंदर वैक्यूम रहता है। ये ट्यूब्स देख सकते हैं, वैक्यूम रहता है। और इसका आउटर जो सेल इस तरह से डिज़ाइन है कि इसमें प्लेट्स जो लगे उसमें बहुत फाइन होल्स है, उस फाइन होल्स के थ्रू जूस क्या होता है, ये देख सकते हैं आप फाइन होल्स, जूस क्या होता है अंदर चला जाता है और जो मड रहता है वो बाहर के सरफेस पे ही रह जाता है। और इस प्लेट्स से वो क्या होता है नीचे गिर के और ये कन्वेयर लगे रहते हैं, एक कन्वेयर के रास्ते वो क्या होता है बाहर को निकल जाता है मड, जिसको प्रेस मड बोलते हैं, ठीक है। और ये बहुत सारे वैक्यूम फिल्टर लगे रहते हैं। एक्चुअली ये डिपेंड्स करता है प्लांट का कैपेसिटी कितना है, कैपेसिटी के अकॉर्डिंग दो चार छः वैक्यूम फिल्टर्स लगे रहते हैं। यहाँ पे एक्चुअली तीन है, आप देख सकते हैं। और इसके ऊपर का एसेसरीज है। आ, इसके जो पंप रहते हैं वो नीचे की तरफ रहेंगे, वो आपको मैं बाद में दिखाऊंगा। ये आगे का सिस्टम आप देख सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था, टैंक में क्या होता है, कैल्शियम ऑक्साइड मिक्स होता है इम्प्योरिटीज़ को ख़त्म करने के लिए जूस के। वो देख सकते हैं कैल्शियम ऑक्साइड यहाँ से तैयार होके जाता है। ये पत्थर जैसा, रॉक जैसा रहता है, इसको यहाँ ब्रेक करते हैं। और ये तीन टैंक लाइन में लगे हुए हैं। यहाँ पे एक स्लरी जैसा तैयार करके पाइपलाइन के थ्रू हम उस टैंक को भेजते हैं। आगे आप नीचे ये देख सकते हैं पंप्स, जो कि वैक्यूम फिल्टर्स के हैं। ये वैक्यूम पंप है एक्चुअली, और इस वैक्यूम पंप के थ्रू ही हम उस वैक्यूम फिल्टर में वैक्यूम क्रिएट करते हैं। आप देख सकते हैं इसका ब्लू कलर का लाइन ऊपर, स्काई ब्लू कलर की ये लाइन सब ऊपर जा रही है, जो कि जाके वैक्यूम फिल्टर के एसेसरीज को कनेक्ट होता है। आगे आप देख सकते हैं एक साइक्लोन सेपरेटर है, और ये जो लाइन है जीआई का, इस लाइन के थ्रू ही हम बगाश को, जैसा कि आपको बताया था, बगाश बाहर से लेते हैं जूस को मिक्स करने के लिए। और फिर जूस में मिक्स करने के बाद ये देख सकते हैं मिक्सर, और यहाँ पे जूस के साथ मिक्स करने के बाद हम आगे वैक्यूम फिल्टर में उस जूस का इस्तेमाल करके और मड को बाहर निकालते हैं। आगे का ये सिस्टम आप देख सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट सिस्टम है, इसको एफएफपी बोलते हैं। नेक्स्ट पार्ट में इसको डिटेल्स में बताएंगे, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त।